चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर केंद्र सरकार द्वारा पद्म पुरस्कारों का ऐलान किया गया था। ऐसे में अब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 2023 के लिए अलग अलग क्षेत्रों से कई लोगों को पद्म अवार्ड से सम्मानित किया है। इस बार छह लोगों को पद्म विभूषण, नौ लोगों को पद्म भूषण और इक्यानवे लोगों को पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया है। वहीं कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, विदेश मंत्री एस जयशंकर, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र सिंह यादव सहित कई गणमान्य लोग मौजूद रहे। जिसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पद्म पुरस्कार विजेताओं के लिए रात्रि भोज की मेजबानी की। वहीं उद्योग जगत में इस बार तीन लोगों को पद्म अवार्ड दिए गए हैं, जिसमें दो मरणोपरांत हैं, जबकि आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन कुमार मंगलम बिरला को पद्म भूषण, भारतीय शेयर बाजार के वॉरेन बुफेट माने जाने वाले राकेश झुंझुनवाला को मरणोपरांत पद्मश्री और रसना के फाउंडर रहे अरीज पिरोज शॉ खम्बाटा को भी मरणोपरांत पद्मश्री से सम्मानित किया गया है।